khesarilalyadav का कल एक गाना आया था और इस गाने का नाम इतना घटिया है कि हमने इसके बारे में बात नहीं किया, लेकिन अब इस गाने को लेकर जो कुछ हो रहा है इस पर बात कर लेना जरूरी लग रहा है। खेसारी को लगता है कि वो कुछ भी अश्लील गा देंगे, महिलाओं के अंगे को अंगों के ऊपर गाना बना देंगे, उनके अंग वस्त्रों के ऊपर गाना बना देंगे और गाना हिट हो जाएगा, क्योंकि खेसारी के तो लोग भक्त बनकर बैठे हैं। खेसारी कुछ भी करे लोग उन्हीं का सपोर्ट करेंगे, लेकिन ऐसा सिर्फ खेसारी और उनकी टीम को लगता है। असलियत इससे बदल चुका है। पहले का इतिहास जो कुछ भी रहा हो, पर अब सूरत हाल अलग है। अब खेसारी के फैंस खेसारी के किसी भी ऐरे गहरे गाने का सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, ना ही वो खेसारी के बेतुके बयानों का, उनके बचकानी कामों का सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन खेसारी अभी भी नहीं सुधर रहे हैं। उनका जो भ्रम है वो टूटने का नाम नहीं ले रहा है। भाई साहब खुद को ट्रेंडिंग स्टार समझते हैं और उनकी टीम के लोग खेसारी का नाम लेने से पहले तीन चार बार trending star, global star, hit machine जैसा शब्द जरूर बोलते हैं। बस इन्हीं लोगों के बीच घिरकर खेसारी असलियत से काफ़ी दूर है। वो ग्राउंड पर असलियत क्या चल रहा है उसको देखना नहीं चाहते हैं। खेसारी और खेसारी के लोग जो रटते रहते हैं कि उनका गाना आता है, कुछ ही घंटे में मिलियन पहुंच जाता है, कुछ ही घंटे में ट्रेंड करने लग जाता है, लेकिन कल खेसारी का गाना अपना नया गाना लेकर आते हैं जब वो, तो उसका हसर ऐसा हुआ है कि खेसारी और उनके टीम को इस गाने पर दर्शकों का रिस्पांस देखकर सबक लेना चाहिए। गाना एक बड़े से चैनल से आता है, वो चैनल जो भोजपुरी के सबसे पुराने चैनलों में से एक है, और गाना रिलीज हुए लगभग डेढ़ दिन पूरा होने को है। गाने पर मात्र आधा मिलियन व्यूज देखने को मिल रहा है। अब खेसारी के इस नए गाने में क्या कमी है, क्यों खेसारी के इस गाने का इतना बुरा हाल हो रहा है और क्या गलती खेसारी पिछले कुछ दिनों से लगातार कर रहे हैं, हर चीज़ के बारे में विस्तार से आपको वीडियो में आगे समझाएंगे। पर उससे पहले नमस्कार, Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी पीयूष खड़े हैं। khesarilalyadav का कल एक गाना आता है। गाने का नाम एकदम घटिया सा है जिसका नाम हम लेना नहीं चाहते। खेसारी के टीम के लोग या खेसारी खुद ही इस नाम को भी डिफेंड कर लेंगे, इसका अलग-अलग मतलब समझाने लगेंगे, लेकिन असल में गाना का नाम सुनकर मात्र एक ही मतलब निकलता है और वो बेहद अश्लील और घटिया है। गाना कल भोजपुरी के सबसे पुराने म्यूजिक चैनल्स में से एक एंगल म्यूजिक से रिलीज हुआ। अब एंगल म्यूजिक कंपनी कितनी पुरानी है, इसका कितना बड़ा नाम है, इसे बताने की ज़रूरत नहीं है। इस म्यूजिक कंपनी ने भोजपुरी के कई स्टार को जन्म दिया है। वहाँ से खेसारी का गाना रिलीज होता है और आठ डेढ़ दिन के बाद भी गाना पर आधा मिलियन से कुछ ही ज़्यादा व्यूज है। अब खेसारी और इस चैनल के नाम को ध्यान में रखते हुए देखा जाए तो यह व्यू-, व्यूज बेहद कम है। अब खेसारी इससे सबक लेना चाहिए। अब अगर इससे सबक लिया जाए तो आप समझ सकते हैं कि दर्शक ऐसे घटिया टाइप के गानों का समर्थन नहीं कर रहे हैं। उन्हें अश्लीलता के नाम पर किसी भी गाने का समर्थन नहीं करना है। और जो खेसारी यह कहते हैं कि दर्शकों को ऐसे डबल मीनिंग गाने ही पसंद आते हैं, इसलिए म्यूजिक कंपनी उनसे डबल मीनिंग गाने गवाती है। और अब खेसारी के इस बयान पर इस गाने का व्यूज एक करारा तमाचा है। अब यह सारा चीज़ अचानक नहीं हुआ, बल्कि खेसारी के फैंस उनको कई दिनों से आगाह कर रहे हैं। वह खेसारी के गानों के क्वालिटी पर ध्यान देने के लिए समझा रहे हैं। फैंस मांग कर रहे हैं कि गानों के म्यूजिक, लिरिक्स, वीडियो और आवाज़ पर ध्यान दीजिए। पिछले कुछ दिनों से खासकर होली में खेसारी के अधिकतर गाने ऐसे आ रहे हैं जिनको देखकर लगता है कि इसमें बस काम चलाऊं सा काम किया गया है।
म्यूजिक पुराने गाने के म्यूजिक से कॉपी होता है, लिरिक्स भी किसी और का उठाया होता है और एक दो अश्लील लाइन के दम पर पूरे गाने को लिख दिया गया होता है। वीडियो को कहीं भी शूट कर लिया जाता है और इससे फैंस काफ़ी नाराज़ हैं। हालांकि जो नया गाना रिलीज हुआ है इसका वीडियो क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, लेकिन गाने का लिरिक्स बेकार है और म्यूजिक भी कुछ खास नहीं है, इस कारण गाना नहीं चल पाया। इसके अलावा फैंस समझा रहे हैं कि पाँच ही गाने कीजिए, लेकिन सेलेक्टिव गाने कीजिए, ज़्यादा गाना मत गाइए। गाना का पोस्टर रिलीज करने के बाद कम से कम पाँच दिन का समय दीजिए, उस गाना का प्रमोशन कीजिए, क्योंकि खेसारी के गाने का कब पोस्टर आता है और गाना कब रिलीज हो जाता है इसका कुछ अता पता नहीं चलता। लेकिन खेसारी पर इस सलाह का असर नहीं होता है, वो अपने पुराने ढर्रे पर चलने लगे हैं। जो खेसारी आज से चार पाँच साल पहले हुआ करते थे, बस वही डबल मीनिंग लिरिक्स के दम पर वो गाना गा रहे हैं। जो पुराना गाना वो लाया करते थे वही गाने फिर से देखने को मिल रहे हैं और अब दर्शक इससे उब चुके हैं, वो खेसारी के बेकार गानों का समर्थन नहीं कर रहे हैं। अब देखना है कि इतना सब होने के बाद भी खेसारी इससे कुछ सबक लेते हैं या नहीं लेते हैं, फैंस का जो मांग है उससे वो मांगते हैं या नहीं मानते हैं। बाकी आप इस पर क्या राय रखते हैं, कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताइएगा। Jhamajham Bhojpuri देख रहे थे आप। भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी अन्य खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।